हेलो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम बायोटेक्नोलॉजी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम लास्ट वीडियो में भी टूल्स ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए के बारे में हम पढ़ चुके हैं। लास्ट वीडियो में हमने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस और रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के बारे में पढ़ा था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। अब हम बाकी जो टूल्स इस्तेमाल होते हैं उनमें से एक टूल्स होता है क्लोनिंग वेक्टर, जिसकी हम लास्ट वीडियो में भी बात कर चुके हैं। तो हम उसके बारे में पूरा जो प्रोसेस है, किस तरह से उसका इस्तेमाल किया जाता है, वो पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज़ हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने बात की थी कि जो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस थे या एक्सोन्यूक्लियसेस थे, या सीधी बात करें तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम का काम क्या है, तो पर्टिकुलर साइट पे जा करके कट करना, राइट। तो अब वो कर क्या रहा था, वो सब कट करने से क्या हो रहा था कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए कैसे बनेगा, उसकी हमने बात की थी। तो थ्योरेटिकल तो हमने पढ़ लिया था, लेकिन अगर एक डायग्रामेटिकली हम उसको सिंपली वे से समझना चाहें तो इस डायग्राम को आप देख करके समझ सकते हैं, राइट। अब यहाँ पे हुआ क्या, सबसे पहले एक डोनर सेल था, मतलब कि जो हमें जीन ऑफ इंटरेस्ट जिस सेल से चाहिए वहाँ से हमने एक डीएनए ले लिया, राइट, जिसको कि हमने फॉरेन डीएनए कहा क्योंकि ये अननोन है, हमें पता नहीं है कि किस चीज़ का डीएनए है, राइट। अब हमने क्या किया कि उस डीएनए के ऊपर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से जो हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट थे वो हमने निकाल लिए, राइट। तो ये हमारे वो जीन ऑफ इंटरेस्ट है। अब दूसरी तरफ हमें चाहिए क्या, वेक्टर्स, राइट, या फिर हम कहें प्लाज्मिड। तो हमने क्या किया, बैक्टीरियल सेल से प्लाज्मिड निकाल लिया, राइट। लास्ट वीडियो में हम ये सब कुछ डिस्कस कर चुके हैं। तो अब जो वेक्टर है वो क्या करता है, तो मैंने आपको बताया था कि ये एक व्हीकल की तरह हम इसको यूज़ करते हैं कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है हम इस प्लाज्मिड के ऊपर उनको इंसर्ट करके होस्ट के अंदर इंसर्ट कर देते हैं और वहीं से काफ़ी ज़्यादा जो भी जीन ऑफ इंटरेस्ट हैं हमा-, हमारे पास क्लोन्स बन करके आ जाएंगे, राइट। तो अब ये जो वेक्टर है ये कैसे आएगा, तो ये बैक्टीरियल सेल से हमने प्लाज्मिड ले लिया, प्लाज्मिड को हमने कट कर दिया, एक पार्ट उसका कट कर दिया और यहाँ पे जो जीन ऑफ इंटरेस्ट था, राइट, वो ऐड कर दिया। तो हमारे पास क्या बन के आ गया, हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए हो गई, राइट। रिकॉम्बिनेंट से आप सीधा सा याद रखेंगे, री मतलब दोबारा और कॉम्बिनेशन मतलब या कॉम्बाइन मतलब दोबारा से जोड़ना, राइट, रिकॉम्बाइन करना। तो फॉर्मेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए तभी होगी जब हमने डीएनए को दोबारा जोड़ा। अब यहाँ पे ऑलरेडी जो प्लाज्मिड है वो क्या है, वो बैक्टीरियल डीएनए है, राइट। अब इस प्लाज्मिड के ऊपर हमने एक फॉरेन डीएनए को ऐड किया, तो ये जोड़ेगा किसकी मदद से, तो लाइगेज एंजाइम, राइट। हमने लास्ट ही वीडियो में लाइगेज एंजाइम की भी बात की थी।
अब ये जब दोनों जुड़ गए तो क्या हुआ, फॉर्मेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए हो गई, राइट। हमारा वेक्टर तैयार है। अब हमने इस वेक्टर को किसके अंदर इंसर्ट किया, होस्ट बैक्टीरियम के अंदर, राइट। अब हमने इस वेक्टर को डाल दिया इस host host bacterium bacterial cell के अंदर, राइट। अब ये क्या करेगा, अंदर बहुत सारी कॉपीज बना लेगा और हमारे पास क्या आ जाएंगे, clones of recombinant DNA, right, या इसको शॉर्ट में आरडीएनए भी कह देते हैं, राइट। अब बहुत सारे क्लोन्स जो हैं वो बन गए बैक्टीरियम के मीडियम में, ठीक है। और क्या हमारे पास क्या बन के आया, रिकॉम्बिनेंट प्रोडक्ट हमारे पास बन के आ गया जो हमें चाहिए था, राइट। उसके बाद हम जो separation purification of the product वो हम कर लेंगे, राइट। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है कि फॉर्मेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए कैसे होगी उसको याद रखने के लिए। तो ये डायग्राम आप अगर अपने दिमाग में बिठा लेंगे तो कभी आपको ये चीज़ भूलेगी नहीं कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए कैसे बनता है। और इसमें कुछ एंजाइम्स के नाम भी हैं तो वो भी आप याद रख लीजिए क्योंकि ये मेन जड़ है आपकी biotechnology की, राइट। अब नेक्स्ट चलते हैं हम। नेक्स्ट क्या थे, हम इस वीडियो में बात करने वाले थे क्लोनिंग वेक्टर्स की, राइट। तो अब ये वेक्टर्स के ऊपर जो ये हम जीन इंसर्ट कर रहे हैं या वेक्टर्स कैसे हम चूज़ करेंगे वो सभी का सभी जो है वो हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम प्लाज्मिड्स और बैक्टीरियोफेज दो टर्म से डील करते हैं। तो प्लाज्मिड्स क्या होते हैं, तो जैसे मैंने आपको आ, ये पिक्चर में आप देख लीजिए तो ये है plasmid, right. P V R three two two इसका नाम है, ठीक है। और इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा साइट्स होती हैं, ठीक है। सिंपल आप याद रख लीजिए कि ये जो सर्कुलर डीएनए है वो है प्लाज्मिड और ये है हमारा बैक्टीरियोफेज। मतलब क्या है, ऐसे वायरसेस जो कि किसको इन्फेक्ट करते हैं, बैक्टीरियाज को इन्फेक्ट करते हैं, वो होते हैं बैक्टीरियोफेज, राइट। अब इसका क्या काम है तो ये हम आगे देख लेते हैं कि ये बोल रहे हैं कि प्लाज्मिड्स और बैक्टीरियोफेजेस जो होते हैं इनके पास एक बहुत ही अच्छी एबिलिटी होती है कि ये बैक्टीरियल सेल के अंदर खुद को रेप्लिकेट कर कर सकते हैं इंडिपेंडेंटली, राइट। उसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं होगा क्रोमोसोमल डीएनए का, राइट। वो खुद को बहुत अच्छे से, मतलब खुद का जीनोम जो है उनके पास, खुद का डीएनए जो है उनके पास, वो बहुत अच्छे से रेप्लिकेट कर लेते हैं बैक्टीरियल सेल के अंदर, राइट। अब जो बैक्टीरियोफेजेस थे, मतलब कि बैक्टीरिया ईटर्स, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि जो वायर ऐसे वायरसेस जो बैक्टीरियाज को इन्फेक्ट करते हैं, उनके पास बहुत ही हाई एबिलिटी होती है कि वो अपनी जीनोम की बहुत ही ज़्यादा कॉपीज एक बैक्टीरियल सेल के अंदर वो बना सकते हैं, राइट। वहीं पे अगर प्लाज्मिड की बात की जाए तो ये एक या दो कॉपीज़ बनाता है, और बहुत अगर वैरायटी की बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादातर हंड्रेड कॉपीज़ तक एक बैक्टीरियल सेल के अंदर ये बना सकता है, राइट। तो अब आपको समझ आए कि बैक्टीरियोफेज हमारे लिए क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हमारे अगर जीन ऑफ इंटरेस्ट को हम ऐड करके भेजते हैं बैक्टीरियोफेज के थ्रू तो ये हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ कॉपीज़ में हमारा जो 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 जीनोम है वो अपना मल्टीप्लाई करेगा और उसके साथ ही साथ हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उनकी कॉपीज़ भी बढ़ती जाएँगी, राइट। तो सिर्फ फ़र्क क्या है, डिवीजन ऑफ द जीनोम, ठीक है, कि जो नंबर ऑफ कॉपीज़ बन रही है जीनोम की वो बैक्टीरियोफेज ज़्यादा बनाता है as compare to plasmid, right. अब कुछ स्टेप्स हैं या ऐसा कह सकते हैं कि कुछ फीचर्स हैं जो कि फैसिलिटेट करते हैं क्लोनिंग को, राइट। क्लोनिंग को फैसिलिटेट करते हैं एक वेक्टर में, राइट। क्योंकि देखिए क्लोनिंग शुरू कहाँ से हो रही है, वेक्टर से। अगर वेक्टर के ऊपर जीन ऑफ इंटरेस्ट हम नहीं डालेंगे तो हमारी क्लोनिंग जो है या हमें जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो नहीं मिलेंगे, राइट। तो इसके लिए वेक्टर को चूज़ करना या वेक्टर से जुड़े हुए जितने भी स्टेप्स हैं उनको संभल के करना वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले देख लेते हैं तो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। तो हर एक वेक्टर के पास एक ओरिजिन होता है, राइट। अब ये जो ओरिजिन है जहाँ पे, क्योंकि देखिए हमने लास्ट पिक्चर में क्या देखा था, अगर आप इस पिक्चर को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे ये कटा हुआ है, बीच से एक पोर्शन जो है वो गायब है, राइट। अब ये पोर्शन क्यों कट किया गया है, क्योंकि यहाँ पे हमें अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट ऐड करना है। जब हम यहाँ पे जीन ऑफ इंटरेस्ट को ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हुआ, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन हुआ, राइट। तो ये हम ऐसे नहीं है कि प्लाज्मिड का हम कहीं से भी कट कर दें, राइट। ये डिपेंड करता है क्योंकि जो ओरिजिन ऑफ डीएनए रेप्लिकेशन है या फिर या ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है, यही डिसाइड करता है कि कितनी हाई नंबर ऑफ कॉपीज जो है वो बन सकती हैं, राइट। तो ये हर एक प्लाज्मिड में वेरी कर सकता है। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड है कि अगर हमें कम कॉपीज़ चाहिए तो हम कोई ऐसा प्लाज्मिड उठा सकते हैं जो कि एक या दो ही कॉपीज़ या जिसका ओरिजिन ऑफ जो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है वो सपोर्ट करता हो कम कॉपीज़ को। लेकिन अगर हमें ज़्यादा चाहिए तो हम ऐसा प्लाज्मिड चूज़ करेंगे जिसका ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन जो है वो ज़्यादा कॉपीज़ बनाने में हाँ सपोर्ट करता हो, राइट। तो ये ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि जब यहाँ पे जो फॉरेन डीएनए है या हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट वाला डीएनए है वो यहाँ पे आकर के जुड़ेगा तो उसके बाद उसकी कितनी कॉपीज़ बनेंगी, राइट। तो ये ओरिजिन ही ये डिसाइड करेगा, राइट। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन आप ध्यान में रखेंगे कि ये एक ऐसा सीक्वेंस है जहाँ से रेप्लिकेशन स्टार्ट होती है किसी भी डीएनए, किसी भी प्लाज्मिड के अंदर या वेक्टर के अंदर आप कह लें, राइट। क्योंकि जब वो फॉरेन डीएनए के साथ मिक्सअप हो जाएगा प्लाज्मिड तो वो क्या कहलाएगा, वो वेक्टर कहलाएगा, राइट। लास्ट वीडियो में हम बहुत अच्छे से ये डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद यही जो सीक्वेंस है ये पूरा जब हो जाएगा, जब ये वेक्टर बन गया तो अब किस में डालेंगे इसको, होस्ट सेल में डालेंगे, राइट। और यही सीक्वेंस जो है वो रिस्पॉन्सिबल होगा कि कितनी कॉपीज जो है वो बनेंगी, राइट, उस डीएनए की जो कि लिंक है किसके साथ, एक्चुअल में प्लाज्मिड के साथ, राइट। अगर हमें चाहिए कि हम ज़्यादा कॉपीज बनाना चाहते हैं तो हम एक ऐसा ओरिजिन वाला प्लाज्मिड चूज़ करेंगे जो कि ज़्यादा नंबर ऑफ कॉपीज़ को सपोर्ट करता हो। लेकिन अगर हम कम बनाना चाहते हैं तो हम कम वाला चूज़ करेंगे, राइट। इतनी सी बात आप ध्यान में रख लीजिए। उसके बाद सिलेक्टेबल मार्कर्स, तो देखिए यहाँ पे सिलेक्टेबल मार्कर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमें हेल्प करने में या आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है कि नॉन ट्रांसफॉर्मेशन कौन से हैं और ट्रांसफॉर्मेंट कौन से हैं। अब तो नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स और ट्रांसफॉर्मेंट्स क्या हैं तो इनको भी जान लेते हैं। तो अब देखिए हमें कैसे पता चलेगा कि जो हमने प्लाज्मिड या वेक्टर लिया है वो हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को कैरी किए हुए है, राइट। तो अगर जो ट्रांसफॉर्मेंट है वो क्या है, तो अगर वो हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को कैरी किए हुए है, हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को वो होस्ट सेल में लेकर के जा रहा है, तो वो क्या है, वो ट्रांसफॉर्मेंट है। और वहीं अगर वो हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट को कैरी नहीं किए हुए है और होस्ट सेल में वो आ, हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट कैरी किए बिना ही चला जा रहा है, तो वो क्या है, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है। अब इन दोनों का पता लगाने के लिए कि कौन ट्रांसफॉर्मेंट है और कौन नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है, हम कुछ सिलेक्टेबल मार्कर्स का यूज़ करते हैं, राइट। अब सिंपल सी बात यह है कि हमें ट्रांसफॉर्मेंट ही चाहिए। क्यों? क्योंकि हमें तो क्या करना है, हमें अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट चाहिए, हमें किसी और चीज़ से मतलब नहीं है। अगर नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को अगर हम एलिमिनेट कर दें तो हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इसीलिए तो हम सिलेक्टेबल मार्कर्स को यूज़ कर रहे हैं कि हमें नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स की भीड़ नहीं चाहिए, हमें सिर्फ अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट वाले ट्रांसफॉर्मेंट्स चाहिए। इसीलिए हम क्या यूज़ करेंगे, सिलेक्टेबल मार्कर्स को यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे जो सिलेक्टेबल मार्कर्स होते हैं वो कुछ जीन एनकोडिंग रेजिस्टेंस होती है, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में एंटीबायोटिक्स के बारे में पढ़ा था, राइट। तो वैसे ही ये कुछ जीन एनकोडिंग रेजिस्टेंस होते हैं जो कि एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक्स के रेजिस्ट, मतलब एंटीबायोटिक्स को रेजिस्ट करते हैं। ऐसी ये कोई जीन एनकोडिंग होती है जैसे कि एम्पीसिलिन, क्लोरामेफ क्लोराफिनॉल, उसके बाद टेट्रासाइक्लिन, उसके बाद कैनामाइसिन। तो ये क्या है, ये कुछ एंटीबायोटिक्स हैं जिनके लिए हमारे पास कुछ जीन्स एनकोड करती हैं जो कि जी इनके रेजिस्टेंस होती हैं, मतलब कि जो इनको प्रोहिबिट करती हैं कि इनका जो इफ़ेक्ट है उसको सुप्रेस कर देंगी, दबा देंगी, राइट। अब वो कैसे दबाएंगी ये हम नेक्स्ट जानेंगे। उसके बाद इनको ही क्या है, एक यूज़फुल सिलेक्टेबल मार्कर जो है वो कंसीडर किया जाता है और सबसे ज़्यादा अच्छा जो बैक्टीरिया इस काम के लिए है वो है ई कोलाई, राइट। इसके बारे में हमने लास्ट भी बात की थी, इसका हमने प्लाज्मिड भी देखा था, राइट। तो ई कोलाई सबसे ज़्यादा फेवरेबल बैक्टीरिया जो है वो माना जाता है और सबसे ज़्यादा एक अच्छा टूल भी जो है वो बायोटेक्नोलॉजी में माना जाता है।
अब ये जो सिलेक्ट ये सिलेक्टेबल मार्कर्स हैं, ये इसके अंदर इंसर्ट किए जाएँगे, इसमें ऑलरेडी नहीं होते हैं, राइट। मतलब कि ई कोलाई सेल्स वैसे जो ये रेजिस्टेंस है ये कैरी नहीं करेंगे इन एंटीबायोटिक्स के खिलाफ, लेकिन हाँ हम इनमें इसके डीएनए में या इसके अंदर वो इंजेक्ट कर सकते हैं, या हम उसके अंदर ये रेजिस्टेंट इंसर्ट कर सकते हैं, राइट। सिलेक्टेबल मार्कर्स आपको पता होने चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्लोनिंग साइट्स, राइट। तो क्लोनिंग साइट्स का क्या कॉन्सेप्ट है ये भी जान लेते हैं। अब देखिए लास्ट ही जो हमने डायग्राम देखी थी उसमें हम क्या कर रहे थे कि एक प्लाज्मिड लिया था हमने, या इसको वेक्टर भी कह ले तो कोई दिक्कत नहीं। जो प्लाज्मिड लिया था हमने उसके साथ हम क्या कर रहे थे, एक फॉरेन डीएनए को ऐड कर रहे थे, राइट। अब क्या होगा कि एक प्लाज्मिड के अंदर जितनी कम रिस्ट्रिक्ट जो साइट्स हैं, रिकॉग्निशन साइट्स हैं, क्योंकि रिकॉग्निशन साइट्स पर से ही जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम है वो कट करता है, हमें ये चीज़ पता है, लास्ट वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो जितनी कम होंगी उतने कम पीसीज में ये कट होगा। मतलब मान लीजिए कि ये कोई प्लाज्मिड है, राइट, ये कोई प्लाज्मिड है, इसके ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन, एक जो रिकॉग्निशन साइट है, राइट। तो अब हमने जो अपना रिस्ट्रिक्शन एंजाइम डाला वो आ करके सिर्फ को इसको यहाँ से कट करेगा, राइट। यहाँ से ये पोर्शन उसने कट कर दिया और हमें जो है वो प्लाज्मिड कैसा मिला, इस तरह से, राइट। तो अब हमारे लिए ईजी हो जाएगा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसको यहाँ पे ऐड करना, राइट। वहीं अगर एक प्लाज्मिड है उसके पास काफ़ी ज़्यादा रिकॉग्निशन साइट्स हैं, लाइक चार पांच रिकॉग्निशन साइट्स हैं, तो अब जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम आएगा उसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर देगा, राइट। और मान लीजिए कि हमारा एक जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो ऐड हो भी जाता है, राइट। हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो हमने ऐड कर भी दिया, राइट। ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, ये हमने ऐड कर दिया यहाँ पे। तो अब होगा क्या कि जब डीएनए लाइगेज इसके ऊपर काम करेगा, जब डीएनए लाइगेज इसके ऊपर काम करेगा तो क्या उसके लिए ये सारे छोटे-छोटे पोर्शंस जोड़ना आसान बात होगी? उसके लिए एक पोर्शन को जोड़ना इजी होगा, राइट, एज कंपेयर टू उसके लिए इतने सारे पोर्शंस को जोड़ना कितना ज़्यादा मुश्किल होगा, राइट। तो इसीलिए हम ये प्रेफर करते हैं कि जो हमारा प्लाज्मिड है उसके ऊपर जितनी कम रिकॉग्निशन साइट्स हो उतनी ही ज़्यादा चांसेस हैं कि हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है या हमारा जो फॉरेन डीएनए है हम उसके साथ अच्छे से ऐड ऑन कर पाएँ और वो वेक्टर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट लेके होस्ट सेल में जा सकता है, राइट। इतनी सी चीज़ समझ आ गई।
अब जो हमारा डीएनए है, राइट, वो हमने क्या कहा कि वो कहाँ पे जुड़ेगा जा करके, जो रेस्ट्रिक्शन साइट है, राइट, जो डीएनए है, एलियन डीएनए, ठीक है, उसकी लाइगेशन कहाँ पे होगी, जो रिस्ट्रिक्शन साइट है, और वो कहाँ पे प्रेजेंट है, किसी भी एक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन के ऊपर, राइट, वही हमारी रिकॉग्निशन साइट है ना। हमने अभी क्या बोला कि जो रेजिस्टेंट जीन है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन है, उसके किसी एक जीन को वो सुप्रेस कर देगा, राइट, उसके इफेक्ट को ख़त्म कर देगा, राइट। तो अगर बात कर लें, ये जैसे कि ये है P B R three two two, right, E coli का क्लोनिंग वेक्टर है, तो इसके ऊपर क्या है, बैम एच वन साइट है, राइट। उसी तरह से पी एस टेल और पीवल, ठीक है, ये शॉर्ट टर्म्स हैं, राइट, इनके फुल नेम्स जो हैं वो मुझे अभी थोड़ा ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी आप इतना याद रख लीजिए कि इस तरह से जो रिस्ट्रिक्शन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट GENES हैं उनके ऊपर ये काम करेगा। जैसे कि ये बैम एच वन जो साइट है ये किसका रेजिस्टेंट है, हमने लास्ट में क्या देखा था, ये सारे आपको एंटीबायोटिक्स पता होनी चाहिए, राइट, ये आप ध्यान में रख लीजिए। एम्पीसिलिन है, ठीक है, टेट्रासाइलिन, टेट्रासाइक्लिन है। तो यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं बैम एच वन की, वो किसके रेजिस्टेंट है, टेट्रासाइक्लिन के, राइट। इस साइट पे टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक जीन है हमारे पास, और ये जो साइट है यहाँ पे कौन सी है, एम्पीसिलिन, राइट। अब यहाँ पे ये कह रहा है कि जो डीएनए लाइगेशन होगी फॉरेन डीएनए की, वो इन दोनों साइट्स में से किसी एक के साथ होगी, राइट। या तो वो टेट्रासाइक्लिन वाली साइड पे चला जाएगा या तो वो एम्पीसिलिन वाली साइड पे चला जाएगा, राइट। अब बात कर लेते हैं जो ये अल्टरनेटिव मार्कर्स हैं, मतलब कि सिलेक्टेबल मार्कर्स हैं, राइट, ये अलग-अलग होंगे ना। तो अब ये क्या करेंगे, ये हमें हेल्प करेंगे रिकॉम्बिनेंट्स और नॉन रिकॉम्बिनेंट्स को डिफ्रेंशिएट करने में, राइट। रिकॉम्बिनेंट्स कौन से होंगे, जिनके साथ हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, दैट इज रिकॉम्बिनेशन, और जिनके साथ हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट नहीं जुड़ा हुआ है वो कौन से होंगे, नॉन रिकॉम्बिनेंट्स। तो उनको अलग कैसे करेंगे, अब हमारे पास वहाँ पे प्रेजेंस होगी एक क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट की। अब ये क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट क्या है, तो क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट क्या होता है, ऐसे सब्सटेंस जो कि कलर प्रोड्यूस करता है, राइट, ऐसा सब्सटेंस जो कि कलर प्रोड्यूस करता है। तो अब क्या होगा, अब जो recombinant डीएनए है उसके अंदर हम क्या इंसर्ट करेंगे, एक कोडिंग सीक्वेंस इंसर्ट करेंगे इंजाइम का, beta galactoside, right. Beta galactoside हमने उसके अंदर recombinant डीएनए के अंदर इंजेक्ट कर दिया, राइट। तो अगर वो हमारा होगा नॉन रिकॉम्बिनेंट, मतलब कि उसने अगर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट नहीं उठाया होगा तो वो कैसा कलर देगा, वो ब्लू कलर देगा, ये आप ध्यान रखेंगे, राइट। और अगर उसने हमारा, अगर वो हमारा रिकॉम्बिनेंट होगा, मतलब कि उसने हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट कैरी किया होगा, तो वो किसका, इसका जो बीटा गैलेक्टोसाइड का, बीटा गैलेक्टोसाइड का इफेक्ट जो है उसको सुप्रेस कर देगा, राइट, वो उसका इफेक्ट जो है वो दबा देगा और यहाँ पे हमें कोई कलर नहीं दिखेगा, तो हमें पता चल जाएगा कि वो कैसा है, वो रिकॉम्बिनेंट है, उसने हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट उठाया हुआ है। तो हम बेसिकली दोनों को अलग कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट मिलने के चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे, क्योंकि हम री जो नॉन रिकॉम्बिनेंट्स हैं उनको बाहर निकाल देंगे, राइट। और यही जो जो बीटा गैलेक्टोसाइड के इफेक्ट को वो सुप्रेस करेगा हमारा रिकॉम्बिनेंट, यही रिजल्ट करेगा into the activation of enzyme, inactivation of enzyme, क्योंकि हमने क्या किया, बीटा गैलेक्टोसाइडेज क्या था, वो एंजाइम था, और अगर जो हमारा रिकॉम्बिनेंट है उसको सुप्रेस कर रहा है, उसको काम नहीं करने दे रहा है, तो एंजाइम को क्या कर रहा है, वो इनएक्टिवेशन कर रहा है उसकी, राइट, वो उसको काम नहीं करने देगा, और इसी को इंसर्शनल इनएक्टिवेशन कहा गया है, राइट। ये आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है कि इंसर्शनल इनएक्टिवेशन क्या होता है। तो सिंपल सा आप याद रखेंगे कि यहाँ पे हम क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट को ऐड करते हैं, राइट, उसके बाद हम एक इंजाइम ऐड करेंगे हमारे recombinant डीएनए में, वो कौन सा होगा, बीटा गैलेक्टोसाइड। जब हमने ये ऐड किया तो हम देखेंगे कि जो कलर ब्लू दे रहे थे हमें रिकॉम्बिनेंट्स, ठीक है, वो कैसे होंगे, हमारे नॉन रिकॉम्बिनेंट्स होंगे, राइट। जो वेक्टर्स हमें ब्लू कलर दे रहे थे वो हमारे नॉन रिकॉम्बिनेंट्स होंगे, हम उन्हें एलिमिनेट कर देंगे क्योंकि उनके पास हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट नहीं होगा। और वहीं पे जो जो हमारा जो कोई भी कलर नहीं देंगे, मतलब कि उनके पास हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है और वो बीटा गैलेक्टोसाइडेज के इफेक्ट को सुप्रेस कर रहे हैं, दबा रहे हैं, और क्या कर रहे हैं कि वो एंजाइम की इनएक्टिवेशन कर रहे हैं, और इसी को इंसर्शनल इनएक्टिवेशन कहा गया है, राइट। इतनी सी चीज़ समझ आ गई। अब नेक्स्ट चलते हैं हम vectors for cloning genes in plants and animals. तो vectors for cloning genes in plants and animals को भी देख लेते हैं। इसमें हम बात करेंगे एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियंस की, ठीक है। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेसियंस ये एक पैथोजन है जो कि सेवरल डाइकॉट प्लांट्स में एक पीस ऑफ डीएनए को डिलीवर करता है नेक्स्ट जनरेशन में, और वो कौन सा है, T D N A, right. T D N A आप ध्यान में रख लेंगे, कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। ये क्या करता है कि जो प्लांट के नॉर्मल सेल्स होते हैं उनको ट्यूमर में चेंज कर देता है, राइट। जो प्लांट्स के नॉर्मल सेल्स हैं उनको ट्यूमर सेल्स में चेंज कर देता है, केमिकल्स प्रोड्यूस करता है, और जिससे क्या है कि हो सकता है कि प्लांट में कोई बीमारी लग जाए, राइट। अब उसी तरह से सिमिलरली एनिमल्स में क्या होता है कि रेट्रोवायरसेस होते हैं एनिमल्स में, और इनके पास ये एबिलिटी होती है कि वो नॉर्मल सेल को कैंसरस सेल में चेंज कर देते हैं, राइट। इसीलिए जो कैंसर है वो हम कहते हैं कि, अ, उसकी कोई वजह नहीं होती, राइट। तो वो हो सकता है कि कोई वायरस हमारी बॉडी में ऐसा एंटर कर गया जिसने कि हमारे नॉर्मल सेल को कैंसरस सेल में चेंज कर दिया। अब वो हर एक सेल में रेप्लिकेट कर रहा है, राइट। हर एक सेल में रेप्लिकेट कर करके वो हमारी पूरी बॉडी में इन्फेक्शन फैला देगा और जिससे इंसान की मौत भी हो सकती है, राइट। अब ये जो पैथोजेंस हैं इसमें हम बहुत अच्छे से आर्ट ऑफ डिलीवरिंग GENES को हम अंडर पढ़ सकते हैं, क्योंकि यूकैरियोटिक, अ, जो होस्ट होते हैं हमारे, ठीक है, उनमें ये बहुत अच्छे से हमें देखने को मिलता है। जैसे कि अभी हमने देखा था कि बैक्टीरियोफेज क्या थे, वो बैक्टीरिया को कैसे अपना जो जीनोम है उनके अंदर कैसे वो रेप्लिकेट कर रहे थे और बहुत ज़्यादा कॉपीज बना रहे थे, राइट। तो ये हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन टूल्स की तरह काम आते हैं और ये यूज़फुल वेक्टर भी होते हैं हमारे लिए, क्योंकि इनके पास बहुत ही अच्छा हुनर होता है कि ये अपना, अ, जो मटेरियल है, जीनोम है, वो बहुत अच्छे से डिलीवर कर लेते हैं होस्ट में, और वहाँ पे बा-, काफ़ी अच्छे से ये अपना जीनोम जो है वो रेप्लिकेट भी कर लेते हैं। तो अगर हम इसे ह्यूमन इंटरेस्ट के लिए, अ, अ, यूज़ करना चाहें, for our gene of interest हमें डिलीवर करना हो, तो हम इनको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स आज के लिए सिर्फ इतना ही। आप, I hope आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ा है इसको, जैसे कि साइट्स होगी बैम एच वन, तो इस तरह से कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये सभी चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे और इसी तरह से हमारे साथ बने रहिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching.